ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन स्टडी में आपका हार्दिक स्वागत है। आप इस वीडियो में जानने वाले हैं कि किन किन बर्तनों में पानी भरकर रखा जाता है और किसमें अधिक और किसमें कम पानी आता है। आपने पिछली वीडियोस में पानी के भिन्न भिन्न स्रोतों के बारे में जाना। आपने जाना कि पानी को भरकर रखने की ज़रूरत क्यों पड़ती है। जिन बर्तनों में पानी भरकर रखा जाता है, उनकी जानकारी आपको देने जा रहा हूँ। आप थर्ड क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास के पेज नंबर 22 को ओपन करें और इस वीडियो के साथ साथ इस कंटेंट को या टॉपिक को अपने बुक पर या किताब में देखें ताकि आपकी आँखों पर कम स्ट्रेस पड़े। तो आप तैयार हैं? चलो शुरू करते हैं। Colour the pictures of those containers which you use for storing water. नीचे दिए गए बर्तनों के चित्रों में से उनमें रंग भरो जिनमें तुम पानी भरकर रखते हो। तो चलो पिक्चर में देखते हैं। सबसे पहले है बकेट या बाल्टी, आगे है सुराही, इसमें भी पानी भरकर रखा जाता है। नेक्स्ट क्या है? वाटर कैन या पानी की कैन, चित्र में देखें। ये है पानी का लोटा, घर में बहुत जगह काम आता है ये। ये है मिट्टी से बना पानी का मटका, ये मिट्टी से बना होता है और इसमें पानी ठंडा रहता है। ये है जग, ये पानी सर्व करने के काम आता है। ये है स्टील का मटका जिसको पानी भरकर रखने के लिए प्रयोग करते हैं। आपने इन सभी कंटेनर्स के चित्र देखे, ये आपको रंग भरने में हेल्प करेंगे। आप इन कंटेनर्स की पिक्स को अपनी कॉपी पर ड्रा करके उसमें कलर भरना। In your notebook draw pictures of any other containers which are used for storing water in your house. Write their names as well. तुम्हारे घर में यदि किन्हीं और चीज़ों में पानी भर कर रखा जाता है तो कॉपी में उनका चित्र बनाओ और नाम भी लिखो।
और किन किन बर्तनों का पानी भरने के लिए प्रयोग करते हैं, जरा सोचें। तो आजकल घरों में पानी को स्टोर करने के लिए वाटर टैंक बनाए जा रहे हैं और प्लास्टिक के ड्रम्स का भी पानी को भरने के लिए यूज़ किया जाता है। वाटर बॉटल्स भी पानी भरने के लिए प्रयोग की जाती हैं। इनके अतिरिक्त यदि आपके घर में कुछ और बर्तन जिनमें आप पानी भरकर रखते हैं तो उनका नाम लिखें और उनका चित्र भी बनाएं। Take a look at the pictures if we fill them with water. चित्र में दिए गए सभी बर्तनों में यदि ऊपर तक पानी भरा हो तो which will contain the least water, किस बर्तन में सबसे कम पानी होगा? तो आपने चित्र देखा है, सबसे कम किस में होगा? लोटे में। Which will contain the most water, किस बर्तन में सबसे ज़्यादा पानी होगा? तो ज़रा आप ध्यान से देखकर बताएं। हाँ, मिट्टी के मटके में सबसे ज़्यादा पानी होगा। How could you tell, ये तुम कैसे कह सकते हो? तुमने बर्तनों के साइज को देखकर ये बात कही। Shutki is confused. Hiren and Shutki were feeling very thirsty. Their uncle gave both of them mango panna in steel tumblers. Hiren और शुटकी को बहुत गर्मी लग रही थी। उनके अंकल ने उन्हें स्टील के ग्लास भरकर आम का पन्ना दिया। आम का पन्ना मतलब mango juice. But Shutki wanted the drink only in a glass tumbler. पर शुटकी ने जिद पकड़ी, मुझे तो कांच के ग्लास में ही पीने में मज़ा आता है। Her uncle poured the panna into a glass tumbler. उसके अंकल ने पन्ना एक कांच के ग्लास में पलट दिया। किसको पलटा? स्टील के ग्लास में जो पन्ना था उसको कांच के ग्लास में पलट दिया। But Shutki was not happy. She complained, uncle you have given me less panna. पर नहीं, शुटकी फिर भी नहीं मानी। बोली, अंकल आपने मुझे तो कम पन्ना दिया है।
What do you feel? Did Shutki's glass tumbler have less panna? तुम्हें क्या लगता है, क्या शुटकी के गिलास में कम पन्ना था? तो आप बताएं कि क्या शुटकी के गिलास में कम पन्ना था या बराबर? हाँ, शुटकी के गिलास में बराबर पन्ना था। कैसे? क्योंकि जो पन्ना स्टील के गिलास में था वही पन्ना कांच के गिलास में पलटा गया, इसलिए शुटकी के गिलास में वही पन्ना, उतना ही पन्ना था। Given in the grid are some places where water is found. Find seven of them and put a circle around each. One has already been done for you. पानी कहाँ कहाँ से मिलता है वर्ग पहेली में ढूंढो और गोला लगाओ। इस वर्ग पहेली में जहाँ जहाँ पानी मिलता है उसे ढूंढना है और उस पर गोला लगाना है। जैसा कि फर्स्ट है वाटरफॉल, वो उसको कलर किया हुआ है, आप देख सकते हैं। सेकंड लेक, अपनी स्क्रीन पर देखें, लेक यानी झील, आप लेक या झील की स्क्रीन पर पिक्चर भी देख रहे हैं। नेक्स्ट है सी एस ई ए, सागर या समुद्र, ये कई हजारों किलोमीटर तक फैला होता है। अगला देखें W E L L, well मैंने कुआं, आप इसे वर्ग पहेली में दो जगह देख पा रहे हैं। और देखें आगे है P O N D pond यानी तालाब। नेक्स्ट है टी ए पी टैप यानी नल। हिंदी मीडियम की बुक में दी गई वर्ग पहेली को आप इसकी हेल्प से पूरा कर सकते हैं। देखें इसे ध्यान से, बावड़ी, बारिश, कुआं, झील, सागर, नदी, नहर, तालाब, टांका। तो आप इसको इसकी हेल्प से पूरा करें। In every row put a circle around one that is different from the others. Also tell how it is different. इनमें से जो अलग है उस पर गोला लगाओ और बताओ क्यों। ध्यान से देखें, रिवर नदी, माउंटेन पहाड़, लेक झील, पॉन्ड तालाब, स्प्रिंग चश्मा या सोता। तो इनमें आपको क्या अलग लग रहा है? हाँ, माउंटेन यानी पहाड़, क्योंकि बाकी सभी वाटर रिसोर्सेज हैं।
और पहाड़ अलग है। नेक्स्ट, बाथिंग नहाना, वॉशिंग क्लॉथ्स कपड़े धोना, स्विमिंग तैरना, कॉम्बिंग हेयर कंघी करना, नीडिंग डो आटा गूंदना। इनमें हाँ अब आप समझ गए हैं कि इनमें कॉम्बिंग हेयर या कंघी करना अलग है क्योंकि बाकी सबके लिए वाटर की ज़रूरत है। कंघी करने के लिए पानी की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है फिश मछली, डक बतख, मोंकी बंदर, क्रोकोडाइल मगरमच्छ, टोरोटोइज कछुआ। हाँ, इनमें मोंकी अलग है क्योंकि बाकी सभी पानी में रहते हैं, मोंकी पेड़ों पर। नेक्स्ट है कार, बोट नाव, बस, ट्रेन रेलगाड़ी, बाईसाइकिल। इसमें बोट या नाव अलग है क्योंकि ये पानी में चलती है। इनमें से बाकी कोई भी पानी में नहीं चलता है। आप इन सभी क्वेश्चंस के आंसर को अपनी कॉपी पर नोट करके एक सुंदर सी पिक खींचकर व्हाट्सएप ग्रुप में क्लास टीचर को सेंड करना। इस वीडियो में इतना ही। Have a nice day.